Welcome to Rakshita Srivastava vlog. कैसे हैं आप? उम्मीद है बहुत अच्छे होंगे। आज की मॉर्निंग बहुत खूबसूरत थी, बहुत ज़्यादा ठंडी थी, बिल्कुल शीतलहरी चल रहा था, चेहरे पर तो जैसे लग रहा था बर्फ़ जम गया हो। एक्चुअली आज बच्चों की छुट्टी थी तो मेरे हस्बैंड ने कहा मैं तुम्हें एकेडमी छोड़ देता हूँ, तो आज वो मुझे लेकर आ रहे थे। और सूर्य तो इतना खूबसूरत निकला हुआ था लेकिन कैमरे में ठीक से आ ही नहीं रहा था, बिल्कुल ऑरेंज कलर का बड़ा सा, देखने का मज़ा आ गया।
कल स्कूल मत जाओ, छोड़ो, आराम कर लो। वैसे भी क्या जाओगे, पढ़ाई वढ़ाई तो होती नहीं है फालतू का।
ईशान गिटार वाले सर से बहुत प्यार करता है, उनको देखते ही छुप गया था। अब देखिए
कौन निकला अंदर से, तुम्हें देखते ही ना तुरंत जाके छुप गया।
क्लास वगैरह करके जब मैं घर आई तो फिर मैं कुकिंग में लग गई। आइए आपको बहुत इजी तरीके से गोभी, मटर, आलू, टमाटर की सब्ज़ी बनाना सिखाती हूँ। पहले गोभी को हल्का सा बॉयल कर लीजिए, कीड़ा हो ना हो लेकिन बॉयल मैं ज़रूर करती हूँ। उसके बाद उसको अच्छे से धुल लिया, फिर तेल में जीरे का तड़का लगाने के बाद से गोभी को फ्राई कर लेना है। अब ये गोभी को मैंने फ्राई करने के लिए डाल दिया। अच्छे से अलट पलट करके आप गोभी को हल्का ब्राउन होने तक भूनिए, क्योंकि जब वो हल्का लाल हो जाएगा ना तो उसका टेस्ट कुछ और ही अच्छा आएगा। अब इधर जब तक मैं गोभी भून रही हूँ, दूसरे साइड मैंने मसाला पीस लिया। मसाले में मैंने दो बड़े टमाटर ले लिए, प्याज ले लिया अंदाज से, जितना आपको तीखा खाना हो आप मिर्च ले लो, और जो भी आप गरम मसाला यूज़ करते हो जिसका स्वाद आपको पसंद है आप वो ले लो। मैंने ये सब लेकर मिक्सी में उसको अच्छे से ग्राइंड कर लिया और जब वो बहुत अच्छे से ग्राइंड हो गया, आप अदरक का टुकड़ा भी लेना, क्योंकि इस गर्मियों में ना अदरक तो अच्छा लगता है पर ठंड में अदरक अच्छा भी लगता है और बहुत फ़ायदा भी करता है। तो अदरक स्पेशली मैं डालती हूँ। तो सब डालने के बाद से हल्का सा पानी डालेंगे अंदाज से, उसके बाद उसको ग्राइंड कर लेंगे। जब अच्छे से वो मिक्सी में ग्राइंड हो जाएगा तो फिर जो सब्ज़ी बन रही है उसके ऊपर मैं डाल दे रही हूँ ऐसे आप, क्योंकि ये थोड़ा इजी बनता है, जल्दी जल्दी बनता है और तामझाम थोड़ा कम है इसमें और टेस्टी तो होता ही है। आप एक बार इस तरह बना के देखना, बहुत इजी तरीके से बहुत टेस्टी बन जाएगा। फिर मैंने डाल दिया इसको। अब मैं इसके ऊपर से कुछ मसाले डालूँगी। मैंने आलू कटे हुए थे, आलू को कट करके डाल दिया इसमें। कुछ देर इसको भी भुना। उसके बाद जो भी आप मसाले खाते हैं, हल्दी नमक तो सभी डालते हैं, मिर्च, लेकिन गरम मसाला स्वाद के अनुसार ही आप डालिए। ये मैंने इसमें नमक डाल दिया, फिर मैंने इसमें मसाले डाल दिए, गरम मसाले अच्छे तरीके से। फिर टेस्ट के अनुसार मिर्च डाल दिया और उसके बाद मैंने थोड़ी हल्दी डाल दी। हल्दी मैं लाल वाली यूज़ करती हूँ, देसी, वो भी बहुत अच्छी होती है, हेल्थ के लिए तो अच्छी होती है, कलर और महक भी बहुत खूबसूरत होता है। इस तरह चलाया। अब उसके बाद इसको ढक देंगे। ढकने के बाद धीमे आंच पर पकने के लिए छोड़ देंगे और बीच-बीच में चलाते रहेंगे। आप इसे रोटी, पराठा, पूड़ी किसी के साथ खाइए, बहुत टेस्टी लगेगा। अगर आपको ब्लॉग पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.